ना पूछो हुसन की तारीफ हमसे महबबत जिससे हो बस वही हसीन है और आज हम जिस जगह पर खड़े हैं यकीने आपको उसे देखते ही महबबत हो जाएगी और इसे जादा हसीन और कुछ हो भी नहीं सकता नमस्कार आदाप सस्टेकाल दोस्तो मैं हो रक्षा और आप जुड़े हुए हैं फाइब कलर्स आफ्ट ट्रैवल के साथ आज हम आपको लिए चलते हैं जैपूर की एक खूपसूरत जगह जलमहल में एक ऐसा महल जो गर्मी हो चाहे सर्दी हो हर मौसम में अपनी सुन्दरता से यहां आने वाले टूरिस्ट को अपनी ओर आकरशित करता है तो चलिए चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं जलमहल जील के बीच ओ बीच बिना ये जलमहल राजिस्तान के जैपूर जिले के आमेर मार्ग पर रिस्तित है दिल्ली से लगबग 260 किलमीटर और अजमेर से लगबग 146 किलमीटर की दूरी पर बिना ये महल परेटको के आकरशन का विशिश केंद्र है वैसे तो ये महल 24 गंटे खुला रहता है पर यहां आने का सबसे उप्युक्त समय सुबह 10 बजे से रात 9 बजे तक है इस समय अधिकतर लोग यहां पिक्नी करने, quality time spend करने और शुबह शाम यहां के local लोग वाक करने के लिए भी आते है यहां आने का सबसे उप्युक्त समय अक्टुबर से मार्च के बीच का है दरसल इन दिनों सर्दियों के खिली-खिली धूप में जलमहल का नजारा बहुत यह अद्बुत और उप्सूरत लगता है पिंक सिटी जैपूर के मान सागर जील के बीच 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 बना जलमहल अनोके सौंदरे और अद्बुत स्तापते कला का बेजोड उधारन है कर दोड़ कर दो में जारा में थागन सर्द बेल taşणे के बीच आवगता है कर दोड़ को अगयो के ले भीच आवगता है झाल झाल बाहरी परिसर से देखने पर आप को यू लगेगा मानो कोई विशाल नाओ पानी में उतरी हो सहर सपाटे और गूमने के साथ साथ यह छेतर आप लोगों के लिए आयका भी साधन बन गया है यहाँ पर आपको राजिस्तानी मोजडी, राजिस्तानी जूती, हैंड बैट्स, होम डेकोरिटिव आइटम्स, जैलरी, मैगनेट और भी कई डेल यूज के समान मिल लेंगे इसी के साथ आपको यहाँ खाने पीने के भी बहुत सारे आइटम्स मिल जाएंगे साथ ही आप यहाँ पर उट और घोड़े की सावारी का भी आनल लेख सकते हैं झाल सकती हैै झाल झाल पिकनिक, नेचर लवर्स और क्वालिटी टाइम बिताने के लिए यह जगह एक बहतरी प्लेस माने जाती है आप यहां आकर पक्षियों और मच्छियों को दाना देते हुए पहाड़ों के बीच में बनी इस छील के बहतरी नजारों का आनंद ले सकते हैं बहुत से कपल से यहां पर आपको राजिस्तानी पोशाग में फोटो शूट करवाते हुए भी नज़र आएंगे वैसे जल महल का निर्माण आवस्य तोर पर ना होकर एक पिकनिक स्पॉर्ट के रूप में किया गया था आपको जानकर आश्यर होगा कि जल महल के अंदर कोई भी कमरा नहीं है और ना कभी इस महल में राजाओं ने राद्रे विश्राम किया है इस महल के अंदर केवन कलियारे और जट पर एक पगीचा है तब ते रेगिस्तान के बीच बसे इस महल में गर्मी नहीं लगती क्योंकि इसके तल पानी के अंदर बनाए गए है इस महल से पहाड और जील का खुबसूरत नजारा भी देखा जा सकता है चान्नी राद में जील के पानी में इस महल का नजारा बेहदी आकर शक लगता है इस महल का निर्मार आज से लगभग तीन सो साल पहले आमेर की महराज सवाई मान सिंग ने सन 1799 में करवाया था आपको बता दे यह पांच बंजिला इमानत और इस जील के सुन्दरता उस समय के राजाओं के आकर्शन का केंदर हुआ करती थी और राजा अकसर नाओं में बैठ कर इस महल की सेर किया करते थे जैन महल एक पांच मंजिला इमारत है जिसकी चार मंजिले पानी के भीतर बनी है और एक मंजिल पानी के उपर नजर आती है उस समय के राजा इस महल का उप्योग अपने मनुरंजन के लिए किया करते थे दीरे दीरे यहां राजाओं के आवजाही कम हो गई जिसके कारण यह महल लगपक 200 सालों के लिए वीरान हो गया उसके बाद साल 2000 में इसकी मरम्मत का काम तुबारा शुरू किया गया और इसे दोबारा सेलानियों के लिए खोला भी गया जेल महल अब पक्ष विहार के रूप में भी विक्सित हो रहा है जेल महल के नरसरी में एक लाग से भी ज़ादा वरक्ष लगाए हुए है दिन राच चालिस माली पेड़ पौदो की देख़ाल में लगे रहते हैं ये नरसरी राजिस्तान की सबसे उचे पेड़ो वाली नरसरी भी कहलाती है राच के समय में ये महल न केवल अगबुद रूप ले लेता है बलकि रंग बिरंगी लाइटों से जगमग होकर हर किसी को अपनी खुबसूरती का कायल बना लेता है तो जल महल का आज का हमारा ये सफर हम यही समाप्त करते हैं मिलते हैं 5 Colors of Travel के किसी नए व्लॉग में किसी नई जगे के साथ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार